और 60 से 90 दिनों में हनुमान जी किसी न किसी रूप में आकर आपको दर्शन देंगे, इसमें किंचन मात्र भी संदेह नहीं है। सियावर रामचंद्र की जय, पवनसुत हनुमान की जय। जय श्री राम भक्तों, मैं माधव पंडित स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे एक ऐसे संकल्प, ऐसी पूजा विधि के बारे में जिसको करने से हनुमान जी संपूर्ण रूप से हमारे कष्टों और रोगों का नाश करते हैं। और केवल ये ही नहीं, ऐसा संकल्प करने पर हनुमान जी 100% किसी न किसी रूप में आकर हमें दर्शन देते हैं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। तो भक्तों, आज हम बात कर रहे हैं 90 दिनों के हनुमान आष्टक के संकल्प के बारे में। वीडियो अंत तक देखिएगा पूर्ण विधि समझने के लिए, क्योंकि इसमें भूल कर भी आप कोई त्रुटि नहीं कर सकते। शुक्ल पक्ष की पहली और दूसरी तिथि छोड़कर किसी भी तिथि से आप यह संकल्प प्रारंभ कर सकते हैं। करना क्या है, आपको शयन काल में अर्थात संध्या में प्रतिदिन 21 बार हनुमान आष्टक का पाठ करना है। इस संकल्प की बहुत ही सरल सी विधि है। सबसे पहले आपको हनुमान जी के समक्ष घी का या तिल के तेल का दिया लगाना है। तत्पश्चात सर्वप्रथम गणेश जी की स्तुति करनी चाहिए। आप ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का 11 बार जप कर सकते हैं अथवा वक्रतुंड महाकाय इस श्लोक का भी उच्चारण कर सकते हैं। उसके बाद अपने हाथों में थोड़ा सा जल लीजिए और 90 दिन तक प्रतिदिन 21 बार हनुमान आष्टक का पाठ करने का संकल्प लीजिए और वह जल धरती पर डाल दीजिए। संकल्प केवल पहले दिन ही लेना है, दूसरे दिन से आप गणेश जी की स्तुति करके सीधा पाठ करना प्रारंभ कीजिए और प्रतिदिन कुछ ना कुछ भोग लेकर अवश्य बैठे और पाठ पूरा होने पर वह भोग हनुमान जी को लगाएं और फिर प्रसाद सभी में बांटे। भोग कुछ भी हो सकता है, लड्डू, बूंदी, खीर, परंतु देसी घी का बना होना चाहिए और यदि अपने घर में बना हो तो और भी उत्तम है। अब इस संकल्प के चलते कुछ सावधानियां भी रखनी चाहिए, जैसे 90 दिन तक अखंड ब्रह्मचर्य का पालन करें। यदि कोई संत या ब्रह्मचारी है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है। यदि कोई गृहस्थ है तो 90 दिनों तक ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन का सेवन ना करें। यदि ऐसी स्थिति हो कि आप प्याज लहसुन छोड़ ही ना सकते हो, बिल्कुल संभव ही ना हो, तो केवल उस स्थिति में प्याज लहसुन की छूट है, परंतु मांस मदिरा तो सख्त सख्त मना है। जो व्यक्ति ऐसे संकल्प का पालन करता है उस व्यक्ति के सभी संकट पहले 60 दिनों में पूर्ण रूप से समाप्त हो जाते हैं। परंतु आपके मन, क्रम, वचन तीनों शुद्ध होने चाहिए। निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। भगवान को कपट छल बिल्कुल भी नहीं भाता। और 60 से 90 दिनों में हनुमान जी किसी न किसी रूप में आकर आपको दर्शन देंगे, इसमें किंचन मात्र भी संदेह नहीं है। तो भक्तों, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। जय सिया राम।